Hello Guys, मैं आपको copy paste story वीडियो बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा जिसे आप भी copy paste story वीडियो को आप भी बना सकते हैं Master AIP पर आने के बास मैं ने यहाँ पर एक image को select कर लिया आप भी कोई भी एक image को select कर ले ना फिर आपको इस image के option पर click करना है इस image को उतना ही लंबा कर देना है जितना लंबा आप वीडियो को बनाना चाहते है यहाँ पर मैं उस image को उतना लंबा कर दिया हूँ फिर आपको यहाँ पर pen zoom का option मिलेगा उस पर आपको click करना है दोनों finger के माध्यम से इस image को zoom कर लेना है आपको इस arrow के option पर click करना है फिर आपको यहाँ पर आपको click करना है आपको layer के option पर click करना है यहाँ पर आपको media का option मिल जाएगा उस पर आपको click करना है यहाँ पर मैं white template को ले लेता हूँ मैं आपको last के वीडियो में बता दूँगा की Y template को कैसे बनाया जाता है यहाँ पर आपको arrow मिलेगा इस arrow के माध्यम से इस image को चौणड़क कर लेना है फिर आपको वीच में इसे argest कर देना है, इस image को उतना ही लंबा कर देना है, जितना लंबा आप वीडियो को बनाना चाते हैं यहां पर मैं उतना ही लंबा इसे भी कर देता हूँ अब आपको फिट से layer के option पर click करना है, फिट से media के option पर click करना है यहां आपने जो pixel apps से image को download किये था, उस वाले image को select कर लेना है यहाँ पर मैंने उस वाले image को select कर लिया हूँ इस arrow के माध्यम से इस image को भी लंबा कर लेना है वो स्वारी चौड़ा कर लेना है यहाँ पर इसे ऐसे adjust कर देना है अब आपको इसका timing 50-60 second रखना है आप उतना ही timing रखेंगे जितना कि आपको पढ़ने में आसानी हो यहाँ पर मैं इसे 30-40 second रख लेता हूँ अब आपको यहाँ पर एक चौभी को option मिल जाएगा उस पर आपको click करना है यहाँ पर मैंने चौभी के option पर click कर दिया हूँ फिर आपको इस image को इस तरीके से last तक ले जाना है फिर आपको finger के माद्यम से इस image को उपर ले जाना है यहाँ पर मैं इस image को उपर ले जाता हूँ आपको पूरा ending कर देना है यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अब आपको story को start करके दिखा देता हूँ फर्स्ट लेयर तो हर कोई लगा लेता है बट सेकेंड लेयर को नहीं लगा पाते हैं मैं आपको इस वीडियो में सेकेंड लेयर को भी लगा कर दिखाऊंगा यहां पर आप देख सकते हैं कि कहानी काफी स्पीट से चल रही है अगर आपका कहानी काफी speed से चलता है तो आपको कहानी पर ऐसे click करना है कहानी पर click करने के बाद इस कहानी को ऐसे लंबा कर देना अगर आप लंबा कर देते हैं तो आपका कहानी slow में चलेगा अगर आप इसे कम कर देते हैं तो आपका कहानी fast चलेगा तो आप समझ गए होंगे अब मैं आपको second layer को लगा कर दिखा देता हूँ आपको इतने पर adjust कर लेना है अब आपको फिट से layer के option पर क्लिक करना है फिट से मीडिय के option पर क्लिक करना है यहां पर आपको दूसरे image को ले लेना है यहां पर इसका भी टाइमिंग आपको 50 से 60 सेकंड रखना है आप उतना ही टाइमिंग रखेंगे आपको एक बार पढ़के देख लेना इसका टाइमिंग सही से लगा है कि नहीं लगा है अब आपको फिर ते चावी के आप समय पर क्लिक करना है यहाँ पर आपको इस इमेज को भी ऐसे लाश तक ले जाना है अब आपको फिंगर के माध्यम से इस इमेज को उपर ले जाना है इसी तरीके से आप सारे लेयर को लगा सकते हैं अब मैं आपको इस काने को स्टार्ट करके दिखा देता हूँ की दूसरा layer सही से लग पाया है की नहीं यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा दूसरा layer भी लग गया है अब आप यहाँ से वाइस ओबर कर सकते हैं आपको record के option पर क्लिक करना है आपको start का option मिल लेगा उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका पूरा कहानी record होने लगेगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगया हो तो प्लीज आर सस्क्राइब जरूर करना